फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए इंस्टेंट बनने वाली एक ऐसी स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे आप ना 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर लोगे। और ये वाली जो मिठाई है खाने में इतनी लाजवाब बनती है कि घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हम सबसे पहले पैन में डालेंगे एक कप चीनी। नाप के लिए ना आपने कोई भी एक कप या कटोरी सेट कर लेना है। सेम कप के नाप से ही हमने इसमें आधा कप डालना है पानी। और इसमें हमने देखिए कोई तार वाली chasni नहीं बनानी, बस चीनी को एक बार पानी में अच्छी तरह से घुल जाने देना है। जैसी चीनी पानी में घुल जाएगी ना, इसी के साथ हम इसमें जो फ्लेवर के लिए थोड़ा सा डाल देंगे हरी इलायची का पाउडर। अब चीनी देखिए पानी में पूरी तरह से घुल चुकी है, तो अब हम इसको एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे ये जो chasni है ना बस हल्की सी गाढ़ी हो जाए, थोड़ी ये चिपचिपी सी हो जाएगी। और जैसे ही आप इसको एक से दो मिनट के लिए पका लोगे ना, ये देखिए इस तरह से ये हो जाएगी। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ढककर एक साइड पे रख देंगे। इसके बाद हमने एक देखिए थोड़ा सा खुला बर्तन ले लेना है और इसमें हम डालेंगे दूध की ताज़ी malai. दो दिन तक की malai आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम दूध को उबाल कर फ्रिज में रखते हैं ना, उसके ऊपर जो malai आ जाती है वो। तो चार चम्मच हमने इसके लिए malai ली है। अगर आपके पास malai नहीं है ना, तो जो फ्रेश क्रीम आती है ना मार्केट में, आप वो भी इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें जो पाँच चम्मच डालेंगे milk powder. Milk powder आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो डेयरी वाइटनर भी जो आते हैं ना वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ थोड़े से मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटे हुए बादाम और काजू। दो से तीन चम्मच के करीब हमने इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं और साथ में एक चम्मच डालेंगे चीनी, क्योंकि हमने इसके लिए chasni भी बनाई है ना, तो चीनी इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे और इस सारे मिक्सचर को अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम ना जब इसको अच्छी तरह से आप मिला लोगे, ये देखिए इस तरह से मावा की तरह इसका टेक्सचर आ जाएगा। साथ में दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ नारियल का बुरादा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको इसका फ्लेवर अच्छा लगता है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब अगर आप चाहें तो इसकी जगह पे ना, इस मिक्सचर की जगह पे आप मावा भी यूज़ कर सकते हैं। उसमें जैसे हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाले ना, वो आप उसमें भी डाल सकते हैं। इंस्टेंट ये इस तरह से ना एक मावा बिल्कुल rabdi की तरह बनकर ये तैयार हो जाता है। इसके बाद हमने पांच लिए हैं bread स्लाइसेस। मैंने इसके लिए वाइट bread यूज़ किए हैं और जो bread स्लाइसेस हैं ना, इनके हम किनारे इस तरह से कट कर देंगे। साइडों से हमने इसको कट करके ना सारे जितने भी bread स्लाइसेस हमने लिए हैं उनको इस तरह से क्लीन कर लेना है। तो सारे किनारे हमने इसके कट कर दिए हैं। इसके बाद ये जो हमारे पास bread की स्लाइस बची है, इसको इस तरह से देखिए चार टुकड़ों में काट देंगे। तो ये हमने एक bread को देखिए इस तरह से कट कर लिया है। इसी तरह से बाकी जितने भी हमारे पास bread स्लाइसेस हैं ना, उन सबको भी हम कट कर लेंगे। तो ये मैंने सारे bread स्लाइसेस देखिए इस तरह से कट कर लिए हैं। और दूसरी साइड पे ना मैंने ऑयल गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। आप चाहें तो इसके लिए कोई भी रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं या डालडा घी भी यूज़ कर सकते हैं। बस आपने इसके लिए ना जो सरसों का तेल है वो यूज़ नहीं करना, और तेल जो भी यूज़ करेंगे वो फ्लेवर वाला नहीं होना चाहिए। तो तेल अच्छा गर्म है तो हम bread के जितने भी स्लाइसेस हैं ना थोड़े थोड़े करके इसमें फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हमने इसको जो फ्राई कर लेना है। और गैस का फ्लेम आपने लो नहीं करना, नहीं तो bread में है ना तेल रच जाएगा। तो आपने इसको मीडियम फ्लेम पे जो लगातार ऐसे देखिए उल्टते पलटते हुए ना अच्छे क्रिस्पी होने तक पका लेना है। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है और bread बहुत क्रिस्पी हो चुकी है। तो अब हम इसके पीसेस निकाल लेंगे। और मैंने इसको इस तरह से देखिए एक जाली पे निकाल लिया, जिससे इसमें जो अगर कोई थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा ऑयल भी बच जाएगा ना तो वो निकल जाएगा। इसी तरह से हम बाकी जितनी भी bread की स्लाइसेस है ना वो सारी भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और कलर देखिए इनका कितना प्यारा आ चुका है। तो जो बाकी की बची हुई bread स्लाइसेस हैं वो भी हमने थोड़ी थोड़ी करके इसी तरह से फ्राई कर लेनी है। तो अभी मैंने देखिए जितनी भी bread स्लाइसेस है ना वो सारी इसी तरह से फ्राई कर ली है। अब हमने जो chasni रखी हुई थी ना वो देखिए बिल्कुल अभी भी हल्की सी गर्म है। अगर वो ठंडी हो जाती है ना आपने हल्का सा उसको गर्म कर लेना, बस ऐसे नहीं करना, गैस पे चलाते हुए नहीं रखना। जब वो हल्की सी गर्म होगी तो उसमें हमने bread स्लाइसेस डाल देनी है और इसको हमने भिगो कर नहीं रखना, बस ऐसे ही ना एक बार उल्टते पलटते हुए आपने इसमें डिप करना है और जैसे ही आपको लगे इसने chasni सोख ली है साथ ही साथ इसको बाहर निकाल देना है। इसमें हमने जो bread स्लाइसेस है ना इनको क्रिस्पी रखना है, तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, chasni में इसको ज़्यादा देर डुबोकर बिल्कुल नहीं रखना। तो ये हमने देखिए bread स्लाइसेस को साथ ही साथ ही इसमें से निकाल लिया है। इसी तरह से बाकी सारी स्लाइसेस है ना वो भी हम इसमें डालते जाएंगे chasni में और ऐसे देखिए उसको पलटते हुए जैसे ही वो chasni को थोड़ा सोख लेंगी ना तो हम इनको निकाल लेंगे। बहुत ही जल्दी ये chasni को ना पी लेते हैं। तो हमने बाकी जितनी स्लाइसेस थी वो भी देखिए निकाल ली और अभी मैं आपको ना दिखाती हूँ, आपको देखकर पता चल जाएगा। देखिए इसने chasni को ना पूरी तरह से ये देखिए बिल्कुल अंदर तक सॉफ्ट हो चुकी है ना। अब हम एक एक स्लाइस लेंगे और जो हमने मिक्सचर बनाकर रखा हुआ था ना वो उसके ऊपर इस तरह से लगा देंगे। थोड़ा थोड़ा हमने मिक्सचर इसके ऊपर लगाते जाना और उस एक स्लाइस पे आपने इसको अच्छी तरह से फैलाकर सेट कर देना है। अब हम जो दूसरा पीस है ना वो इसके ऊपर रख देंगे। तो ये हमने देखिए एक पीस इस तरह से बनाकर तैयार कर लिया और जितनी प्यारी इनकी लुक आ रही है ना उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। तो एक बार ना आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना, क्योंकि bread ऑलमोस्ट सभी के घरों पर पड़े ही होते हैं। तो ये वाली रेसिपी आप एक बार बनाकर ज़रूर देखना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको लगी कैसी ये रेसिपी। इसी तरह से हम जितनी बाकी जो छोटी छोटी स्लाइसेस हैं ना ये भी इसी तरह से तैयार कर लेंगे। तो ये हमने देखिए दूसरा पीस भी इसी तरह से बना लिया है। तो अब मैंने जितने बाकी पीसेस हैं ना वो सारे बनाकर इसी तरह से तैयार कर लिए और मैंने इनके ऊपर ना थोड़ा सा चांदी का वर्क और साथ में पिस्ता कट करके लगा दिया। गार्निशिंग आप जैसे भी चाहें कर सकते हैं। तो बहुत ही लाजवाब इंस्टेंट मिठाई बनकर ये तैयार है और इस मिठाई को आप आराम से ना हफ्ता भर के लिए भी फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।